राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय दो Sankhaya Yogo का श्लोक चौवालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, भो ग पर ऐ की मात्रा गई, आधा श, भो गईश, व य के ऊपर आधा र है उसको व के साथ करेंगे वर, य में अ मिक्स करेंगे वर य, भोगैश्वर्य, प्र, प्र का मतलब हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए, स पूरे के साथ आधा का सक, प्रसक्ताना, शब्द पूरा आने के बाद ना पे अनुस्वार आधा म, प्रसक्ताना। पहला चरण फिर से, भोगैश्वर्य प्रसक्तानाम। दूसरा चरण, त में अ मिक्स करेंगे तया, प में अ मिक्स करेंगे प, ह्री, ह्री का अर्थ हुआ ह आधा और ह के अंदर री से ऋषि की मात्रा, एच आर आई, हृत, त में अ मिक्स करेंगे तया प हृत, चेत, त में अ मिक्स करेंगे चेत, सा पूरी के साथ आधा म साम, चेतसाम। दूसरा चरण फिर से, तया पहृत चेतसाम। पहला और दूसरा चरण साथ में, भोगैश्वर्य प्रसक्तानाम तया पहृत चेतसाम। तीसरा चरण, आधे व के साथ य पूरा व्य, फिर व पूरा है व, इस शब्द को ध्यान से पढ़ना है, व्य व। साया, मात्रा के अंदर का आधा त साया के साथ सायात, म पर ई की मात्रा मिका, व्यवसायात्मिका बुद्धि, बुद्धि में द आधा है और ध से धनुष पूरा, ध पर ई की मात्रा धी, बुद्धि, ई की मात्रा धी में तो विसर्ग को पढ़ेंगे ही, बुद्धि ही। तीसरा चरण फिर से, व्यवसायात्मिका बुद्धि। चौथा चरण, स में अ मिक्स करेंगे समाधौ, ध पर औ की मात्रा धौ, समाधौ, न में अ मिक्स किया न, वी की मात्रा छोटी, धी बड़ी मात्रा है, लंबा खींचेंगे, विधि, य में अ मिक्स करेंगे यते, विधीयते। चौथा चरण फिर से, समाधौ न विधीयते। तीसरा और चौथा चरण साथ में, व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, भोगैश्वर्य प्रसक्तानां तया पहृतचेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते। एक बार फिर से, भोगैश्वर्य प्रसक्तानां तयापहृतचेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते। श्लोक का अर्थ सुनते हैं। इससे पिछले श्लोक में हमने सुना था, भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि जो अव्यवसायी मनुष्य है, मतलब जिनका निश्चय परमात्मा की प्राप्ति हो ऐसा नहीं है, जिन्होंने अपना एक निश्चय नहीं कर रखा है, उनके निश्चय इस संसार के सुख भोग विषय विलास की तरफ है, उनकी बुद्धि अनंत क्यों होती है, इसका कारण बताते हुए भगवान ने श्लोक बयालीस और तैयालीस पढ़ा, जिसमें भगवान ने बताया कि जो मनुष्य कामनाओं में तत्पर है, तन्मय है, स्वर्ग को ही वह सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। किसमें? भोग विलास के लिए। और जो इस धरती पर रहकर केवल और केवल अपनी कामनाओं को पूरा करने के लिए कार्य करते हैं, ऐसे अविवेकी मनुष्य केवल जन्म मरण के चक्र में फंसे रहते हैं, क्योंकि वो भोग और ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए अलग-अलग प्रकार के कार्य किया करते हैं। अब इसी कड़ी में कि वो मनुष्यों की बुद्धि अनंत क्यों होती है, उसी का कारण देते हुए आज का श्लोक भगवान क्या बोल रहे हैं, शब्दों के अर्थ निकालते हैं। भोगैश्वर्य प्रसक्ता नाम, भोगैश्वर्य यानी भोग और ऐश्वर्य, प्रसक्ता नाम मतलब आसक्त है, तो भोगैश्वर्य प्रसक्ता नाम मतलब भोग तथा ऐश्वर्य में जो अत्यंत आसक्त हैं। तया, तया यानी उस पुष्पित वाणी से, इस शब्द को हमने पिछले श्लोक में सुना था। पुष्पित वाणी क्यों बोला गया है? पुष्पित वाणी इसलिए बोला गया है क्योंकि ये दिखाऊ है, शोभा युक्त है, क्योंकि भोग और ऐश्वर्य इस धरती पर हमें दिखने में भले ही अच्छे लगते हैं, शोभा युक्त दिखते हैं, लेकिन वास्तविकता में उससे हमारे को कुछ भी हाथ नहीं आना है। ठीक उसी तरह जैसे कि पुष्प जो हैं वो एक वृक्ष पे लगे हुए दिखने में सुंदर दिखते हैं, परंतु अगर पुष्पों को खाया जाए तो उससे पेट नहीं भरा जा सकता है, पेट तो केवल फल से ही भरे जा सकते हैं। उसी प्रकार ये वाणी की वाणी मतलब कि यही चीज़ कि भोग और ऐश्वर्य इस संसार में हमें पुष्पों की तरह दिखने में सुंदर हैं, परंतु इन भोग और ऐश्वर्य के द्वारा हमारा पेट कभी बढ़ नहीं सकता। एक भोग विलास भोगने के बाद में हमें दूसरे की वापस कामना जागृत हो जाती है। तो ये इसे, इसी वाणी को क्या कहा है? पुष्पित वाणी। तो तया का अर्थ हुआ उस पुष्पित वाणी से अपहृत चेतसाम, तया धन अपहृत चेतसाम, आ और अ मिलकर आ बनाएगा, इसलिए तया का आ ही रहा। और अपहृत चेतसाम यानी जिसका अंतःकरण हर लिया गया है, मतलब उसका अंतःकरण भोगों की तरफ खिंच गया है। व्यवसायात्मिका मतलब एक निश्चय वाली, इस शब्द को हम पिछले श्लोकों में सुन चुके हैं। बुद्धि यानी बुद्धि, समाधौ यानी परमात्मा में न नहीं विधीयते होती है। पूरा अर्थ क्या निकला? उस पुष्पित वाणी से जिसका अंतःकरण हर लिया गया है, अर्थात उसका मन भोगों की तरफ खिंच गया है और जो भोग और ऐश्वर्य में अत्यंत आसक्त हैं, उन मनुष्यों की परमात्मा में एक निश्चय वाली बुद्धि नहीं होती है। तो पूरा कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि जिसका भी अंतःकरण में परमात्मा की जगह इस संसार के सुख भोग विलास का महत्व बढ़ गया है। जैसे कि इस संसार को हम सच मानकर यहाँ पर जो भी भोग, विषय भोग, विलास, सुख सामृ सुख समृद्धि की सामग्री जो भी हमें दिखने में अच्छी लग रही है, उसका महत्व हम अधिक मानते हैं उन परमात्मा की प्राप्ति के बजाय। तो हम लोगों का जो अंतःकरण होगा केवल उन भोग और ऐश्वर्य में आसक्त रहेगा। उन भोगों को प्राप्त करने के लिए हम हर समय लालायित रहेंगे, उसी के लिए हम प्रयासरत रहेंगे। तो इस कारण हम अपना एक लक्ष्य नहीं बना सकते हैं जिसके लिए हमें भगवान ने मनुष्य शरीर दिया, और वो क्या है? परमात्मा की प्राप्ति। हमें केवल जो दिख रहा है वो सच लगता है, जबकि वास्तविकता तो है कि जो दिख रहा है वो सच है नहीं, और जो सच है वो कभी दिखता नहीं। मतलब जो परमात्मा है, जो सत्य है, वो दिखते नहीं हैं, जिनकी प्राप्ति हमें करनी है। और इस संसार के सुख भोग जो हमें दिख रहे हैं, लेकिन वास्तविकता में ये बिल्कुल भी सत्य नहीं है। ये केवल उन पुष्पों की तरह हैं जो दिखने में भले ही हमें अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं, लेकिन वास्तविकता में ये हमारे पेट भरने वाले नहीं हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।